कोई भी समस्या है वो आप मेरे से शेयर कर सकते हैं और मैं आपका चुटकियों में यूं करके आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर दूंगा। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है मेरे भाइयों आप सभी का आपके अपने YouTube channel A to Z update में। आपका होस्ट और दोस्त दीपक गुप्ता आज के वीडियो में फिर लाया है आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि टाइटल और थंबनेल देख के आपको पता चल ही गया होगा कि आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप उबर में अपनी बाइक कैसे अटैच कर सकते हैं, उबर के साथ आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। और ये वीडियो आपके लिए खास इसलिए होने वाला है क्योंकि इसमें मैं आपको पूरी ऑनलाइन प्रोसेस तो बताने ही वाला हूँ, साथ ही साथ मैं आपको ऑफलाइन प्रोसेस भी बताने वाला हूँ, या यूँ कहूँ कि आपको एक ऐसा माध्यम बताने वाला हूँ जिसके जरिए यदि आपके साथ कोई प्रॉब्लम आती है उबर की आईडी जनरेट करने में तो उसके लिए आपका भाई बैठा है ना आपकी मदद करने के लिए। सिर्फ आपको मुझे व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए, टेलीग्राम चैनल के जरिए, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कीजिए। आपके साथ जो भी समस्या, जो भी प्रॉब्लम है वो मेरे साथ शेयर कीजिए और मैं आपकी हंड्रेड परसेंट यदि वहाँ पर प्रॉब्लम होगी तो मैं उसको सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इंडिया में यदि बाइक टैक्सी के मामले में नंबर वन कंपनी यदि कोई है तो वो है उबर। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले रैपिडो था, नंबर्स के मामले में रैपिडो आज भी ज़्यादा है, लेकिन हम यदि बात करें सेटिस्फेक्शन के मामले में और काम के साथ होने वाली अर्निंग के मामले में तो इस समय उबर नंबर वन कंपनी है इंडिया के अंदर। ओला की रैंकिंग बहुत अच्छी हुआ करती थी एक समय, लेकिन जब से उनका सपोर्ट्स वगैरह इंसेंटिव ऐसा कोई भी स्कीम उनकी तरफ से नहीं है। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं, इस वीडियो को शुरू करते हैं जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं सबसे पहले वो बेसिक डॉक्यूमेंट जिसके आधार पर आप अपनी उबर के साथ आईडी जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर करे आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम बेसिक डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो जैसा कि मैं बता दूं, इसके लिए आप टेंथ पास हो या टेंथ पास ना भी हो, मतलब कि आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कुछ भी नहीं चाहिए। बस बेसिक यहाँ पे जो सबसे बड़ी क्वालिफिकेशन है, एलिजिबिलिटी है, वो आपकी एज का है। एज मैटर करती है। जैसे कि यदि आप अठारह साल से मिनिमम हैं तो आपकी आईडी सॉरी टू से नहीं जनरेट हो पाएगी। और दूसरे की आईडी पे काम करना, उसके पीछे की मैं वजह बताऊंगा वो वीडियो के लास्ट में। यदि आप दूसरे की आईडी से क्रिएट कर लेते हैं, डॉक्यूमेंट से अपनी आईडी बना लेते हैं, तो उसका नुकसान क्या है, फ़ायदा क्या है, ये सारी चीज़ें भी मैं आपको डिस्कस करने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपकी मिनिमम एज है जो वो एटीन इयर्स होनी चाहिए। सेकंड, यदि आपको बेसिक रिक्वायरमेंट है तो वो आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। अब इसके अलावा आपके पास PAN card, Aadhaar card, bank account, ये सारी चीज़ें डिटेल्स होनी चाहिए, ये ऑलरेडी सभी के पास होती है। और आपके पास एक स्मार्टफोन होना चाहिए। तो आज की डेट में स्मार्टफोन सभी के पास है। तो दोस्तों बस ये बेसिक डॉक्यूमेंट्स है, इसके आधार पर आप बड़ी आसानी से घर बैठे ऑनलाइन उबर के साथ जुड़कर पैसे कमाना शुरू कर सकते हो। यदि मिनिमम गारंटी पे की बात करें उबर की तरफ से तो वो एक सौ रुपये एक सौ बीस रुपये पर घंटे के हिसाब से यहाँ पे क्लेम करती है। यदि इसके हिसाब से आप पाँच घंटे काम करते हैं तो आपको छः सौ रुपये की अर्निंग आराम से हो जाएगी। और इससे ज़्यादा अर्निंग करनी है तो आप इसके साथ ज़्यादा काम कर सकते हैं। साथ ही साथ कुछ इंसेंटिव प्लान्स भी होते हैं जो आपको समय समय तक कंपनी की तरफ से इन्फॉर्म किए जाते रहते हैं। तो दोस्तों अब मैं आ गया हूं आपको यहाँ पे ये बताने कि आपको उबर का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कैसे कंप्लीट करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसके लिए नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करने से पहले आपको मैं उस लिंक की खासियत बता देता हूँ। वो मेरा रेफरल लिंक है। रेफरल लिंक से यदि आप क्लिक करोगे तो आपकी जो डिटेल्स है, जो आपकी एक्टिविटीज़ है, वो मैं ट्रैक कर पाऊँगा। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि यदि आपकी आईडी क्रिएशन में कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम होगी तो उसके लिए मैं आपकी प्रॉपर हेल्प कर सकता हूँ। लेकिन यदि आप अलग प्लेटफॉर्म से करेंगे अप्लाई या फिर ऑनलाइन प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे तो उसका एक्सेस मेरे पास नहीं रहेगा। सेकंड वो ये है कि आपको यदि आप अपनी तयशुदा डेट में मैं आपको टारगेट वगैरह बताऊंगा, जैसे ही आप कांटेक्ट करते हो और वो आप कंप्लीट करते हो तो आपको टू फिफ्टी रुपीज़ से लेके आपको दो हज़ार रुपये तक का एक्स्ट्रा ज्वाइनिंग बोनस मिल सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे स्क्रीन पे मैं आपको चार्ट शेयर कर रहा हूँ जहाँ पर ये आपको क्लियर हो जाएगा कि यदि आप मेरे लिंक से ज्वाइन करते हैं तो आपको कितना रेफरल इनवाइट बोनस मिलेगा। तो बेसिक चीज़ें ये है दोस्तों, यहाँ पे फ़ायदा ही फ़ायदा है, नुकसान किसी चीज़ का है नहीं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको लिंक पे क्लिक करना है और लिंक पे क्लिक करते ही ये रीडायरेक्ट हो जाएगा प्ले स्टोर पर, जहां से आपको उबर मोटो का आपको ये वाला ऐप डाउनलोड करना है। और डाउनलोड करने के बाद जो फर्स्ट स्टेप आएगी वो कंटिन्यू करने की रहेगी, जिसमें आपको कंटिन्यू सिंपली करना है। और जैसे ही आप कंटिन्यू करोगे तो ये सेकेंड पेज पे रीडायरेक्ट हो जाएगा, जहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी और आप अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो पहले से रजिस्टर्ड नहीं होना चाहिए, और यदि आपका पहले से मोबाइल नंबर रजिस्टर है तो भी कोई इशू नहीं है। आप फॉरगेट डिटेल करके यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा यूनिक आईडी क्रिएट करने का, जिसके जरिए आपके पास फ्रेश जो है वो ईमेल आईडी होनी चाहिए। तो फ्रेश ईमेल आईडी से आप लॉगिन करेंगे, उसके बाद यदि आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो भी कोई इशू नहीं है, ओटीपी जनरेट होगी, ओटीपी के जरिए आप इसको वेरीफाई कीजिए और वेरीफाई करने के बाद ये एक प्रोसेस आगे बढ़ जाएगी। उसके बाद आपको पासवर्ड सेट करना है, आप जो भी फोर डिजिट का पासवर्ड चाहें इसके साथ रख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर लैंग्वेज सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें आप अपनी जो नेटिव लैंग्वेज है वो आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके जरिए आपका जो ऐप का डिस्प्ले रहेगा वो सारी आपकी लोकल लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको एक यहाँ पर फीचर दिखेगा कि आप व्हाट्सअप Support से जुड़ना चाहते हैं कम्युनिटी से, तो मेरे हिसाब से ये बहुत ज़्यादा वर्क नहीं करता। बस ये है कि आपको समय समय पर इनके प्रमोशनल ऑफर्स जो हैं कंपनी की तरफ से वो आपको यहाँ पे शो होते रहते हैं। इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपकी सेल्फी लेना। तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपनी सेल्फी लेनी होगी फ्रंट कैमरे से। उसके लिए विशेष दो तीन बातें हैं जो आप ध्यान रखिएगा, अदरवाइज आपकी जो आईडी है वो टर्मिनेट हो सकती है या फिर अप्रूव होने में बहुत दिक्कत आएगी। सेल्फी आपकी बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, नीट और क्लीन होनी चाहिए। यदि आप एक प्लेन बैकग्राउंड के सामने खड़े होकर सेल्फी ले सके तो मस्ट है, बहुत बढ़िया है। तीसरी चीज़ है लाइटिंग का इशू नहीं होनी चाहिए, चेहरे पे किसी भी प्रकार से शैडो नहीं आनी चाहिए। यदि आप कैप वगैरह लगा रहे हैं तो कैप नहीं लगानी है, आपको चश्मे नहीं लगाने हैं, धूप वाले चश्मे। इस तरीके से यदि आपकी जो सेल्फी है बिल्कुल क्लियर है तो आपकी आईडी जनरेट होने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं उसको आपको अपलोड करना है, आप देख लीजिएगा प्रीव्यू में, यदि आपको ओके लगता है तो इसको अपलोड कर दीजिए। Then after आपको डॉक्यूमेंट जो है वो यहाँ पे अपलोड करने पड़ेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया पहले भी, आपको अपनी व्हीकल का रजिस्ट्रेशन, आपको ड्राइविंग लाइसेंस, आपको अपना आधार, आपको अपना पैन, आपके बैंक अकाउंट की डिटेल, ये सारी चीज़ें आपको जो है मैंडेटरी है, अपलोड करना ही करना है। इसके अलावा एक नया डॉक्यूमेंट जो है वो एड ऑन हुआ है, वो है पुलिस क्लियरेंस का। पुलिस क्लियरेंस को लेकर काफ़ी सारा लोगों के मन में डाउट है कि ये एक नया डॉक्यूमेंट क्या है, तो इसके लिए आप घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप वैसे ही पहले इसके प्रोसेस कर सकते हो, बट यदि आपकी आईडी सिर्फ इसी वजह से रुक जाती है तो फिर आपको मैं उसका तरीका बताऊंगा कि आप उसको कैसे क्लियर कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आप अपने लोकल थाने में जहाँ का भी एड्रेस है, जहाँ पर भी आप रहते हैं, वहाँ से जाके आप सौ दो सौ रुपये दे के आराम से पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, जिसमें वो आपके आधार आईडी और आपके जो एड्रेस आईडी है उसको वेरीफाई करके एक अप्रूवल दे देते हैं कि जी हाँ, ये व्यक्ति जो है ये यहीं पर रहता है, यहाँ का लोकल है। इस हिसाब से क्लियरेंस के बाद आप कंपनी के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं, गो थ्रू कर सकते हैं। आपकी आईडी बनने में कंपनी दो से तीन दिन का समय मांगती है, जिसके जरिए जिसके बाद फिर वो आपके लोकल सिटी के हिसाब से क्या कैंपेन चल रहा है, कितनी राइड्स का टारगेट है, कितनी राइड्स पे आपको ज्वाइनिंग बोनस मिलना है, ये सारी जानकारी आपको भी शो होने लगती है और मुझे भी शो होने लगती है। तो यदि आप इनवाइट ज्वाइनिंग बोनस के अलावा भी अतिरिक्त इनकम करना चाहते हैं तो मेरे पास आपके लिए कुछ सरप्राइज़ हैं। उसके लिए आपको फटाफट आईडी क्रिएट करनी है। आईडी क्रिएट करने के बाद आप मुझे मेरे Instagram अकाउंट के जरिए या फिर टेलीग्राम ग्रुप के जरिए, जो कि डेडिकेटेड है आप सभी भाइयों के लिए, उसमें मुझसे ज्वाइन हो सकते हैं। आप अपनी प्रॉब्लम शेयर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो, आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो नो डाउट आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो Subscribe करके मुझे अपना प्यार और Support जरूर देते रहिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।